Jiya Shankar ने नई गाड़ी ली, मेरी जली, ऐसा लोग बोल रहे हैं। खुशी रो तुम्हारी तो बहुत जल रही होगी, ऐसा करके लोग बोल रहे हैं। गाइज आप लोग तो मेरे साथ हमेशा गॉसिप करते रहते हैं। Jiya Shankar ने गाड़ी ली, आपको लगता है कि मेरी जली होगी? चलो मैं ही आप लोगों को बता देती हूँ कि मेरी कितनी जली, वो सब चीज़ें मैं बताऊंगी आपको। Jiya Shankar एक्चुअली में BMW गाड़ी ली है ना Jiya Shankar ने, काफ़ी अच्छी गाड़ी, काफ़ी महंगी गाड़ी है। मुझे इन गाड़ियों की नॉलेज ज़्यादा है नहीं, ज़्यादा क्रेज़ भी नहीं है और इनकी रेट्स के बारे में भी मुझे बाखूबी पता भी बिल्कुल नहीं है। तो इस गाड़ी का क्या रेट होगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो Jiya Shankar या कोई भी इंसान इतनी महंगी गाड़ी जब लेता है, सीधा शोरूम में जाके ख़रीद नहीं लेता है। वो पहले इस गाड़ी को देखता है, इसके फीचर्स जानता है और फिर इस गाड़ी के लिए ऑर्डर देता है। फिर कंपनी जो है कुछ समय लेती है और उस गाड़ी को जो है कस्टमर को फ़ोन करके बुलाती है कि भाई आपकी गाड़ी तैयार है, आप आके ले लो। Jiya Shankar पहले भी बिग बॉस के घर में इस गाड़ी के बारे में जिक्र कर चुकी है। तो Jiya Shankar ने पहले भी ये गाड़ी जो है बुक कर दी थी। अब आने के बाद Jiya Shankar को ये गाड़ी जो है हैंडओवर कर दी भाई जो मालिक है, जो शोरूम के मालिक है, उन्होंने BMW। सोने पे सुहागा ये हो गया कि लोगों ने ये बात समझ ली कि भाई अब जो है बाहर निकलने के बाद Jiya Shankar ने गाड़ी तक ले ली है। और Jiya Shankar ने भी बोला ट्रॉफी किसको भी मिले, कोई भी जीते, मुझे तो मेरी गाड़ी मिल गई है। इस तरीके से Jiya Shankar कहती हुई नजर आई। भाई यहाँ पर बाहर निकलने के बाद Jiya Shankar ने ये गाड़ी के पैसे तो दिए होंगे, क्योंकि पैसे बहुत ज़्यादा कमाए हैं। उसने गाड़ी पहले ही बुक की हुई थी और इस गाड़ी के बारे में पहले से ही मुझे पता था और आप लोगों को भी, आप लोगों में कुछ लोग होंगे जिनको पता होगा। मेरी क्यों जलेगी भाई, बंदी का पैसा बंदी ने लुटाया या जलाया या कुछ भी किया, मेरे पास जितना आना है वो मेरा आएगा। ऐसी सब चीज़ों से मैं नहीं जलती हूँ, पर मैं एक बात बोल सकती हूँ, आपकी ज़रूर जली अब मेरी बात से। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।